जिला सिरमौर की प्रमुख नकदी फसल लहसुन ने देश की विभिन्न मंडियों में दस्तक दे दी है। देश भर अपनी अलग पहचान के लिए मशहूर सिरमौरी लहसुन इन दिनों 120 से 160 रुपए प्रति किलो के हिसाब से बिक रहा है। लहसुन के अच्छे दाम मिलने से लहसुन उत्पादक किसानों के चेहरे भी खिले हुए हैं। लहसुन उत्पादक विजय आजाद ने बताया कि क्षेत्र में तेजी से लहसुन की खुदाई का काम चल रहा है और किसानों को लहसुन के अच्छे दाम मिल रहे हैं। उन्होंने कहा कि क्षेत्र में कोई कोल्ड स्टोर न होने की वजह से किसानों को लहसुन के भंडारण में परेशानियाँ आ रही है। उन्होंने कहा कि किसान अपनी लहसुन का भंडारण नहीं कर पाता और कई बार बिचौलिए इसका लाभ उठाते हैं।
जो मंडियों में इस वक्त रेट है वो बहुत ही अच्छा रेट हाँ किसानों को मिल रहा है और यहाँ पर लहसुन की खुदाई बड़े ज़ोरों से चल रही है। मेरा ये मानना है कि अगर कोई ऐसा यहाँ पर लहसुन के लिए कोई एक ऐसा सरकार की तरफ से कोई केंद्र स्थापित किया जाए जिसके लिए हमारा जो लहसुन है वो कोल्ड स्टोर में जमा हो, हमारे को उचित मूल्य मिले, ताकि जो बीच के बिचौलिए इसको हमारी जो नकदी फसल है इसमें कहीं ना कहीं कहीं रुकावट ना बन सके।
लहसुन
तो मेरा ये कहने का तात्पर्य है कि इस बार जो नकदी फसल है भले ही बारिशें कम हुई है लेकिन फिर भी आ, किसानों को आ, बहुत ही अच्छी जो ये हमारी नकदी फसल है लहसुन ये बड़ा अच्छा तैयार हो रहा है।
लहसुन के अन्य उत्पादक जोगी ठाकुर ने बताया कि इलाके में बेहतर किस्म का लहसुन उत्पादित होता है और यही कारण है कि इसकी भारी डिमांड अन्य राज्यों में भी रहती है। उन्होंने कहा कि लहसुन के अच्छे उत्पादन होने से निश्चित तौर पर किसानों की आर्थिक स्थिति में सुधार होगा।
इस बार जो किसान जो काफ़ी मतलब खुशी महसूस कर रहे हैं क्योंकि काफ़ी अच्छा रेट भी और काफ़ी अच्छा लहसुन भी हो रहा है। तो काफ़ी अच्छी जो है नकदी फसल यहाँ पे यहाँ पे हमारे जो है इस बार जो किसान भाई की हो रही है और काफ़ी अच्छा जो उनके आर्थिक स्थिति उनकी जो है उसमें मतलब सुधर रही है।